आज हम लोग डिमस्ट्रेट करने बाले सुर्ण नमस्कार अम लोगों के साथ आज है मोनीका मैं हेलो मैं या पर रितिका चलिए अब यह हैं म लोग बताते हैं कैसे करते हैं कल संडे है कल आप घर में यह कर सकते हैं बहुत अच्छे एक्सराइज है तो यह स्टरडिंग तो यह आपका एक हुआ ऐसे गर के आप 20 का पास सेट कर सकते है एडवांस में और आप 20 का तीन सेट कर सकते है वीगिनर लेबल में तो फिर से डेमस्टेट करते हैं आप लोगे सुविधा के लिए Okay, start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, एंट थेंक योगा पूसेस डेमूस्टेट करने वाला है जिन लोगा ब्रेक रिलेटेट इस्यूस है उन लोगों को यह नहीं करना है ब्रीधिंग आपका नॉर्मल रहेगा सास को रूपना नहीं है तो यह भूस नहीं है पेले हम जो आसन डेमूस्टेट करेंगे वा पोचिन आपका हाथ दोनों पर उठाईए धीरे से सामने लेके तो टच किजिए आपका जितना कॉंफरडेबल जोन है उसी में रही है ज्यादा आपको स्ट्रेस नहीं लेना है जितना हो से उतना ही पोस को आपका रोक के रखना है तीस सेगंड का काफी है तो यह हुआ आपका बज अमर सीधा रहेगा चेश्टा आप फिर धीरे से आप सामने जुकिए हाथ उपर करके भुजांगासन करना है सामने चले जाएए यह आपका भुजांगासन होके है यह भी आपको होल्ड करना है तीस सेगंड तक रिलैक्स हो जाएए अर्दम सिधा कीजिए आभी करने बाला है अर्दम अस्यांदरा असन एक पैर उठाईए दूसरा साइड में ले जाएए अपोजित हाथ को इधर लाके पुटने को लग कीजिए पीशे देखना है पीशे देखे यह पोजिशन को भी होल्ड करना है तीस सेगंड तक रिलैक यह वह पैर का पोजिशन हाथ का बेशन और विजिर साइड में होगा है रिलैक्स यह अभी हम लोग करेंगे धनुरासन सामनी धिरे से सोजाएए और दों पैर के फोल्ट कीजिए और विजिए और विजिए पुटने प्रेम करेंगे और विजिए धनुरास को भी हाथ 30 सेगंड पर फोल्ट कर सकते हैं तो सदी आसन 30 सेगंड पर फोल्ट करके आप 3 सिट कर सकते हैं तो इससे आपका बोडी रिलेक्स हुझरेगा अश्के बाद आप लास साव आसन करेंगे एक तो यह समझादे है, प्याको भी रेलक्स आपी, साइड में चूड़े जाए, यह बंग रहे गा, यह पोजिशन पे इक में तरो की है, बोजु फिल ने दाना, बता मुटा हम गाए तो डेक्टेंट रिलेटिट अंगो की होगा पोजिस करेंगे, तो अभी स्टर्ट आपका दोनों हाथ उपर लेकर सामने चला जाईए यह हो गया भुजांगासंग यह पूज में होल्ड करना है आपका जितना उसे 10 सेगंड 20 सेगंड या 30 सेगंड तक होल्ड कर सकते हैं ब्रीधिंग नॉर्मल रहेगा इसके बाद धीरे से डाउन सो जाईए अब यह हम लोग करेंगे सलावासन यह अर्द सलावासन भी कर सकते हैं जिन लोगों प्रॉब्लेम होता है सिंगल लेक उठाईए अपर बोड़ी सामने डाउन ही रहेगा एक पैर उठा के होल्ड कीजिए वैसे ही 10 सेगंड या 20 अब दोनों पैर भी उठा सकते हैं एक साथ में यह भी ऐसे ही अपको होल्ड करना है यह दो आसन हम लोग आपको दिखा रहे हैं रिलैक्स उठके बैठिए तीरे से अब इस हो जाए पैर सिदा कीजिए दोनों अब जाद्रा परिबत्तन आसना करेंगे तोनों हाथ को सीधा रखिए टी पोजिशन में दोनों गुटने कूपर फोल्ड करके लाईए 90 डिग्री तक रहेगा तोरा डाउं अब लेफ साइड में डाउन करेंगे तो राइट साज में देखेंगे धीरे से डाउन करना है सास लेते रही है डाउन आप धीरे से डाउन सास लेता हुए सास छोटते उठाएं कई भी भी रोपना नहीं है सास यह दस बार कर सकते हैं तो यह तीनों एक्सरसाइज को आप तीन तीन बार कीजिए रिग्लर विसेस में तो बैक दिन सा पूर रिफ मिलेगा हुआ हुआ है